खुले बाजार बिक्री योजना ओएमएसएस के तहत अब तक कुल मिलाकर अस्सी दशमलव शून्य चार लाख टन गेहूं की बिक्री हो चुकी है। इस योजना के तहत गेहूं की साप्ताहिक नीलामी 28 जून 2023 से आरंभ हुई थी, जो अब तक बरकरार है। चालू सप्ताह की नीलामी के लिए भारतीय खाद्य निगम एफसीआई ने पाँच लाख टन गेहूं की बिक्री का ऑफर दिया था, जिसमें से चार दशमलव सात आठ लाख टन या छियानवे प्रतिशत की बिक्री हो गई। इससे पिछले सप्ताह के दौरान चार दशमलव पाँच शून्य लाख टन की बिक्री का ऑफर दिया गया था और उसके चौरानवे प्रतिशत भाग की बिक्री हुई थी। सरकार घरेलू बाजार भाव पर दबाव डालने के लिए ओएमएसएस के तहत गेहूं का ऑफर क्रमिक रूप से बढ़ाती जा रही है। 28 जून को जब योजना की शुरुआत हुई थी तब दो लाख टन गेहूं की साप्ताहिक नीलामी ऑफर दिया गया था, जिसे अब ढाई गुना बढ़ाकर पाँच लाख टन निर्धारित किया गया है। प्रत्येक बिडर के लिए गेहूं की अधिकतम खरीद की मात्रा भी बढ़ा दी गई है। चालू सप्ताह की नीलामी के दौरान गेहूं का औसत बिक्री मूल्य पूर्वी क्षेत्र में 2305 रुपये प्रति क्विंटल तथा अन्य क्षेत्रों में 2217 से दो हज़ार दो सौ पैंसठ रुपये प्रति क्विंटल के बीच रहा। सरकार ने गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP 2022 से 23 सीजन के 2125 रुपये प्रति क्विंटल से 150 रुपये बढ़ाकर 2023 से 24 के मौजूदा रबी सीजन के लिए 2275 रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया है। थोक मंडियों में गेहूं का दाम अब भी न्यूनतम समर्थन मूल्य से ऊंचा चल रहा है। Bureau report, Market Times TV.